हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आपका स्वागत है Sansthanam by Gaurav sir YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे कि R O R O paper leak के क्या अपडेट है, उसमें चल क्या रहा है, आयोग कर क्या रहा है, आयोग क्या खेलना चाह रहा है स्टूडेंट्स के साथ। देखिए, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आयोग तो अपनी मन मर्जी कर रहा है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। अभी आयोग ने एक नोटिस जारी किया है जिसमें उसने बोला कि जिनको ये लगता है कि paper leak हुआ है, वे साक्ष्य शपथ पत्र के साथ उन्होंने अपना मोबाइल नंबर एफिडेविट के साथ एकदम प्रोवाइड करे हमें। आयोग ने जब आयोग को पता चल गया था, देखिए पहले वो देख लेते हैं शपथ पत्र, क्या उन्होंने अपनी विज्ञप्ति भेजी है, देख लीजिए एक बार जो उन्होंने अपनी विज्ञप्ति भेजी है उसमें एक बार देख लेते हैं, ठीक है। देखिए, इन्होंने बोला है कि जो आयोग प्रकरण की महत्ता एवं संवेदनशीलता के दृष्टिगत पूरी परीक्षा की वस्तु पर विवेचना हेतु आयोग स्तर पर आंतरिक समिति, पहला तो ये पॉइंट ले लीजिए, आंतरिक समिति, मैं बताऊंगा फिर बाद में आपको इसके बारे में। यदि उक्त परीक्षा के प्रश्न पत्रों के उसकी प्रति शपथ पत्र वायरल होने के संबंध में किसी के पास प्रासंगिक रिलेटिव एविडेंस है तो उसकी प्रति शपथ पत्र के माध्यम से, जिससे उसका नाम, उसका नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर एवं आधार नंबर, आधार नंबर अंकित हो। ईमेल आईडी दे दी उन्होंने अपनी, ये वाली, इस पर वो दो मार्च तक का टाइम दे दिया। इसका मतलब आर ओ आर ओ को उन्होंने दो मार्च तक तो टाल दिया। अब देखिए मेन चीज, ये एफिडेविट के साथ क्यों मांग रहे हैं, उसका जो कितनी बार ऐसा होता है कि शासन प्रशासन का स्टूडेंट्स पर इतना दबाव होता है, वो अपना नाम क्यों, भाई क्यों अपना नाम बताएगा वो, ऊपर से आधार नंबर भी, उसका एड्रेस भी, उसका मोबाइल नंबर भी, सब कुछ। तो फिर अब तक तुम कर क्या रहे थे भाई? बारह तारीख को, बारह फरवरी को इन्होंने पहला नोटिस जारी किया था, पहला नोटिस बारह फरवरी को जारी किया था इन्होंने, जिसमें बोला कि हमने तीन सदस्यीय इंटरनल कमेटी बनाई है, एसटीएफ की टीम बनाई है। फिर सोलह तारीख में दूसरा, सोलह फरवरी में दूसरा जारी किया। तो ये चार दिन तक कर क्या रहे थे? चार दिन तक ये ये इंटरनल कमेटी, ये एसटीएफ की टीम कर क्या रही थी चार दिन तक? ये सोचने में लगी थी क्या कि हम अगला नोटिस क्या निकाले और कैसे निकाले, ये सोचने में लगी थी। जब आखिरी में एविडेंस भी उन्हें ही देने हैं तो फिर तुम कर क्या रहे थे भाई? एविडेंस इकट्ठा करना तुम्हारा काम है, तुम जाओ चेक करो, जांच पड़ताल करो, इन्वेस्टिगेट करो, सब कुछ। अब स्टूडेंट देगा, स्टूडेंट जाके देखा कि देखो जी जो वायरल है तो सबको दिख रहा है, उन्हें नहीं दिख रहा है कि क्या वायरल है। ये चार दिन तक इन्होंने, पहले तो ये चार दिन तक इस केस को, क्योंकि करना तो कुछ है नहीं, करना कुछ नहीं है, चार दिन तक नाम पे स्टूडेंट को फंसाने के नाम पे इन्होंने एसटीएफ की टीम, इंटरनल कमेटी और फिर एक नई और एक नया और पर्चा भेज दिया, ये नया नोटिस और निकाल दिया। जबकि, जबकि देखिए, जबकि आजाद अधिकार सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष और आईपीएस ऑफिसर, uttar pradesh के फेमस आई, आईपीएस ऑफिसर रहे अमिताभ ठाकुर, अमिताभ ठाकुर ने लखनऊ में जन सुनवाई के हजरतगंज के माध्यम से ro aro में जो भी paper leak मामले हुए थे उसमें एफआईआर कराने की मांग की है। साथ ही उन्होंने, उन्होंने साथ ही उनका कहना है कि परीक्षा से पहले पेपर वायरल हो गया था, जिसके शिकायती पत्र के माध्यम से, ध्यान देना, शिकायती पत्र के माध्यम से उन्होंने कई मोबाइल नंबर भी उपलब्ध कराए जिनके माध्यम से पेपर वायरल हुआ था। ये तो ऑलरेडी सब करा चुके हैं। अब स्टूडेंट्स पे नया प्रेशर कि आप ये सब, क्योंकि स्टूडेंट जो है ना इन चीज़ों में फंसना नहीं चाहता वो, तो इसलिए इन्होंने शपथ पत्र के साथ नाम, आधार नंबर, मोबाइल नंबर, जैसे गाजीपुर में जिस स्टूडेंट ने ये बताया था कि paper leak हुआ और उनके सीसीटीवी कैमरा में ये सब कैद है कि पेपर जिस लिफाफे में आता है, जिस पैकेट में आता है, वो पेपर उस कंट्रोल रूम में खुल गया था, उस स्टूडेंट के ऊपर एफआईआर कर दी। इस तरह के दबाव बनाएंगे फिर ये, ये नाटक चल रहा है आयोग के अंदर, ये नाटक चल रहा है। अब दो मार्च तक इन्होंने टाल दिया सब कुछ, इसका मतलब दो मार्च तक तो अब कुछ नहीं होगा। दो मार्च तक जो भी जैसे भी करेंगे समझ में नहीं आ रहा। लेकिन मैं अंत में यही कहूंगा, आयोग से भी मेरी रिक्वेस्ट है, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ मत करें। बच्चों का भविष्य बहुत जरूरी है, क्योंकि कल यही स्टूडेंट्स पदों पर बैठेंगे, इन्हें भी पदों पर बैठना, इन्हीं पदों पर बैठना है, तभी देश का भविष्य उज्जवल होगा। ये अगर हमारा यूथ आगे बढ़ेगा तभी देश बढ़ेगा। इस तरह के कर्म कांडों से देश आगे नहीं बढ़ेगा। इस तरह के जो क्रियाकलाप है जो किए जा रहे हैं, इस तरह के, इस तरह के क्रियाकलापों से देश पीछे हटता है, ना कि आगे बढ़ता है। ठीक है ना? तो इन सब का भी ध्यान रखना है। फिर आखिरी में एक बात और बता देता हूं मैं आपको, ये सब जो हो रहा है ये तो देखिए अपने हाथ में नहीं है, लेकिन फिर मैं एक बात कहूंगा कि आप सभी को कि आप लोग अपना पीसीएस की तैयारी करते रहे, क्योंकि इन्होंने तो ये दो मार्च तक कर दिया, मतलब ये एक तरह से टहला दिया। इंटरनल कमेटी कर क्या रही थी ये बताइए, एसटीएफ कर क्या रही थी, आखिरी में इस, मतलब एक चार दिन बाद एक और नोटिस जारी कर दिया कि भाई हमें साक्ष्य दे दो। भाई तुम क्या कर रहे थे? साक्ष्य लेना तुम्हारा काम है, हम क्यों दे, तुम देखो। अब सत्रह मार्च का पीसीएस का एग्ज़ाम है उस पर फोकस करें। अब 2 मार्च तक तो इन्होंने ये टहला दिया, 2 मार्च तक तो ये टहला दिया। इससे अच्छा है कि आप अपना पीसीएस का एग्ज़ाम दें। इन्होंने इस एग्ज़ाम को एक तरह से मैं जो मुझे लग रहा है हंग कर दिया, हंग लटका दिया इस पेपर को, ठीक है ना। तो ये पेपर एक तरह से लटका दिया इन्होंने। अब पीसीएस की तैयारी करें। अब आगे हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है स्टूडेंट्स के पास, आप लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं है, सिर्फ पीसीएस का ऑप्शन है। उसके बाद 26 मई में यूपीएससी का एग्जाम है, तो अपना अब आप पीसीएस की तैयारी कीजिए और आगे की कार्रवाई देखते रहेंगे, चलता रहेगा प्रोसेस तो साथ के साथ चलता रहेगा, क्योंकि स्टूडेंट के पास दो नज़रें होनी चाहिए, एक अपने भविष्य पर, एक उन लोगों पर जो हमारे भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं उन लोगों पर, इन जैसे लोगों पर, ठीक है ना। तो इन पर भी स्टूडेंट की नज़रें होनी चाहिए। साथ ही वैसे वहाँ पे इलाहाबाद में इस नोटिस के आने के बाद इलाहाबाद में आयोग को जो स्टूडेंट्स थे वहाँ के, जो आसपास के स्टूडेंट्स थे, उन्होंने आयोग को घेर लिया था। अब आयोग के पास कोई जवाबदेही नहीं है, कोई जवाबदेही नहीं है आयोग के पास, क्योंकि आयोग ने तो 4 दिन बाद मतलब कुछ भी गजब की बात है कि मतलब 4 दिन तक कर क्या रही थी आपकी एसटीएफ की टीम, आपकी इंटरनल कमेटी क्या कर रही थी? यही सोचने में लगी थी क्या कि 4 दिन बाद हमें नोटिस निकालना है और हमें ये डालना है फिर उसमें। <laughs> जब आपको दिख नहीं रहा है वायरल हो रहे हैं, जब जो मैंने अभी बताया था, जब इन्होंने आज़ाद अधिकार सेना के जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष, जो हमारे uttar pradesh के फेमस आईपीएस ऑफिसर रहे अमिताभ ठाकुर, जब उन्होंने सब कुछ प्रोवाइड करा रखा है, अब इन्हें नया नया क्या चाहिए? कौन देगा नया? भाई जो चोर है, जो चोर है वो तो देगा नहीं कि मैंने चोरी की है, भाई मैंने ये paper leak किया है तो ले लो, देखो मेरा मोबाइल नंबर, मेरा एड्रेस, मेरा आधार नंबर ले लो आप, आओ मुझे पकड़ लो, वो तो देगा नहीं। और जो सबके पास है वो आपको भी पता है, अब अलग से कौन क्या देगा? तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। खैर आप लोगों को तो देखिए, स्टूडेंट का दूसरा नाम ही स्ट्रगल है, ये सब तो करना पड़ेगा, ये सब झेलना पड़ेगा। ये आज से नहीं चल रहा है, ये तो देश की आज़ादी के बाद से हमेशा से यही चलता हुआ है, भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा फैल चुका है। खैर मैं तो उम्मीद करता हूँ कि आयोग इसमें सख्त से सख्त कदम उठाए और बच्चों के साथ खिलवाड़ ना होने दे, ठीक है। और फिर मैं एक बात कहूँगा, आप 17 मार्च को ध्यान में रखिए, 17 मार्च, अब हमारा टारगेट 17 मार्च है। अगर हम ये सोचकर बैठ जाएंगे कि इसमें तो paper leak हो गया और क्या पता इसका भी हो जाए, तो ये ऐसे सोचेंगे तो फिर जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। हमें अपने प्रयासों को तो करना पड़ेगा ना, अपने प्रयास तो हमें करने पड़ेंगे, हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना है, ठीक है ना। तो आगे बढ़ेंगे तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, मेहनत जारी करिए, अपनी मेहनत रखिए और मेहनत का फल मीठा तो होता ही है, खैर इसमें तो कोई दो राय नहीं, आज नहीं तो कल सक्सेस तो मिलेगी, ठीक है। तो आप अपना इसकी तैयारी कीजिए। और हाँ, मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि मैं मंडे से ज्योग्राफी प्लस एनवायरनमेंट इकोलॉजी और करंट के वे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स जैसे इंडेक्स, रिपोर्ट जो होती है, अवार्ड्स और स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट करंट के टॉपिक होंगे ये मैं आपको कराऊंगा। जितने भी होंगे देश के अंदर जो भी सबमिट, सबसे इम्पोर्टेंट सबमिट जो हुई इंटरनेशनल और नेशनल, नेशनल प्लस इंटरनेशनल, जहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं पीसीएस में हमेशा करंट में मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं, मैं आपको बता देता हूँ, मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से पूछे जाते हैं। उद्घाटन उद्घाटन आ गया तो आ गया, नहीं तो कोई नहीं आता उद्घाटन उद्घाटन का, ठीक है ना। तो मैक्सिमम क्वेश्चन यहीं से करंट में पूछे जाते हैं। ये मैं आपको सब कुछ कराऊंगा, बहुत डिटेल के साथ कराऊंगा, और मैं स्टार्ट करूंगा ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट की क्लास से, ठीक है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.